धर से निकला और सीधा पहुँचा ट्रेन में भोपाल जाने के लिए और मैं 15 वजे भोपाल, घर पहुचके मैंने कुछ खाया पिया और सीधा, मैं अठा सुबै, मैंने विरस किया, नहायाद होया और फिर नहायाद हो के बाहर ही निकला, फिर ब्रेकफास्ट रेडी था तो मैंने चाय पी ब्रेकफास्ट किया उसके कवर्ड जमाया और सामान जमाया कवर्ड में और तैयार होके परक्षप के लिए हो गया रेडी मैंने अपना सामान अनपैक किया और बहुत सारी चीजें जो मैं भूल गया था उनको कॉल करके बूला कि भिजुआ दे मैं तैयार होके बाहर पहुँचा तो मैंने देखा बारे सो रही थी तो मैंने सीधी कार उठाई और बर्क्शॉप के लिए निकल गया रस्ते में चाय ली और यह मैं पहुँच गया बर्क्शॉप फिर मैं बैठाई था बर्क्शॉप में और यह देख लागे जिनकी कार में नाइट्रोजन बरिया नहीं ती पर लाइट नहीं नहीं बरिया इन का कर राण बाद आ आई एक काम हो गया एक ट वह दौना का का शुरू कर वाया देखा तो फिर इनका का सुरू हो गया और आज ही की दिन में काम कंप्लीट हो गया और इनकी गाली रेडी थी जाने के लिए काफी टाइम से अंदर नहीं आया थे मैं ओफिस में आया मैंने स्टॉक देखा क्या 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 नहीं आया क्या क्या पुराना है मैंने जमाना शुरू किया और सब कुछ देखा तुम्हें फिर ही हो गया तो मैं सामान देखने लगा क्या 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 सामान है क्या क्या आने की जरूरत थे मैंने हर एक सेक्शन में जाके नहीं नहीं चीजें देखी क्या-क्या नया है क्योंकि हमारे पीछे भी बॉडी सॉप का काम लग गया है तो आगे बढ़ते हैं देखते हैं और सामान फिर जिसको कुछ कुछ सामन देना था मैंने उसको सामन ढुड़वाया और दिया फिर वो अपनी काम पे लग गया और मैं भी अपनी काम पे लग गया उसको सामन देते ही मैंने और आगे देखना शुरू गिया क्या क्या नया आया है चलो तो देखते हैं क्या और नया है फिर मैं यहां टाटा की सेक्षन में पहुंचा टाटा का सर्विस का सामान देखा सब क्या क्या है क्या क्या नहीं है और आगे देखते हैं क्या क्या नया है फिर मैंने हां किलिच पर डिस्प्रेक सब देखा और यह देखिए इस टोक में बहुत सारा सामान है फिर मेरी नजर गई इंजिन उठाने की क्रैन पर जोकी नई आई थी हमारे बर्क्षब में क्योंकि मैं तीन महीने से यहां पर था नहीं तो मुझे पता नहीं थे क्या-क्य नया आया है तो मैंने इसको देखा फिर इसके बाद चलते हैं आंगे और क्या-क्या नया फिर मैं आगे वड़ने लगा मुझे बहुत सारी नई चीजें दिखी फिर यह स्वेट आई जोकी धुलनी थी इसको धुलवाया और रेडिकर फिर इतने में ही एक और गाड़ी अठा के दिया और सर्वे से स्टार्ट करवा दी बहुत टाम हो गया था तो मैंने रेस्ट कर लिया और मैं टीवी देखने लगा उसके बाद उसके बाद एक अंकल यह जायलो लेकिया जिनका रूप टॉप लीक कर रहा था तो उसका हम लोगों न सॉल्यूशन किया बहुत टाम बाद मुझे याद आया कि मेरे तो 12 से एक्जाम आनी वाले हैं तो मैंने सोचा थोड़ा पढ़ लिया जाए और मैंने भैक खुला बुक निकाली और पढ़ने बैठ गया मिलते हैं थोड़ी देर मैं यूँ ही फिर मेरे लंच का टाइम हो गया तो मैंने इस कोटी उठाई जो कि बर्कशॉप पर ही रखी थी और मैंने निकल गया घर की ओर खाना खाने के लिए खाना खाके लोटके आता हूँ फिर आपसे मुलाकात होगी थोड़ी देर में खाना खाके लोटके आया तो मैं इस दुकान विरुका जो कि मैं हमेशा रुकता हूँ और मैंने चाई पी और आगया बर्कशॉप पर जहां कि देखा ये स्विप्ट अभी भी साफ हो रही है जो कि नहीं हुई थी फिर हमारी बर्कशॉप में एक रेटा आई जिसमें नीचे से लीकेज हो रहा था तो हमने देखा रेटा का काम हो ही रहा था इतने में योण आ गई और इसकी सर्विस होनी थी तो मैंने जाके तुरंती इसका सर्विस का सामान उठाया वो लड़के को दिया ताकि सर्विस स श्क्राइब कसे स्टार्ट हो जाएथ थोड़े ही देर मैं हम भी मिलते हैं आपको सामन उठा की देखिए चलते हैं कि मैं काफी दिन बाद आया था तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि हुन्ड़ाई का सामन कहा है तो मैंने थोड़ा ढूड़ा और इसका सामन मिल गया तो मैं उठा के चल दिया लड़के को देने ताकि मुझे बहुत टाइम लग गया सामन उठाने में मैं भी बहुत भुलक कड़ो हूं लेकर मुझे सामन मिल गया और यह मैंने दे दिया यह देखी है यह यह फिल्टर रियोन का चलिए अब सर्विस होने ने और आगे बढ़ते हैं कुछ और काम करते हैं आज का ब्लॉक खतम हु के लिए सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को पियस ठाकर ब्लॉक जाएं